Radhe Krishna friends, welcome back my new blog. फिर से स्वागत है आप सभी लोगों को मेरे न्यू ब्लॉग में। तो चलिए फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। और यहाँ पर वीडियो शूट कर रही हूँ को तो आज का दिन जो होने वाला है तो मोस्टली वीडियो कौन कौन शूट करने वाला है वो आपको आगे पता चलेगा। तो यहाँ पर सारे काम होने के बाद हम क्या कर रहे थे, यहाँ पर सूजी को रोस्ट कर रहे थे। सूजी हमने पूरी पैकेट रोस्ट किया हुआ है। तो यार कुहू जो शूट कर रही तो मैंने कहा चलो यार फिर से स्वागत है आप सभी लोगों का मेरे न्यू ब्लॉग में। तो चलिए फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब शेयर कमेंट करना, बेल आइकन को प्रेस कर लो जिससे कि जब भी मैं कोई वीडियो डालूँ सबसे पहले आप लोगों तक नोटिफिकेशन पहुंचता रहे। तो यहाँ पर हमने सूजी रोस्ट कर रहे हैं और यहाँ पर मैंने कैप्सिकम, प्याज, टमाटर वगैरह सब कट करके रख लिया और लंच में बनाने वाले हैं आलू टमाटर की सब्ज़ी। बगल में मेरी चाय बनने को रखी हुई है। और यहाँ पर तो हुआ क्या था, होता क्या है कि जैसे आप सूजी वगैरह रोस्ट करके रख लेते हैं तो प्लीज़ यार आज मैं थोड़ा सा आउटसाइड में वॉइस ओवर दे रही हूँ तो आवाज़ बहुत ज़्यादा आ रही होगी, तो प्लीज़ माइंड मत करना। ऑन द रोड सब मतलब मेरा घर है और जो लोग नहीं जानते तो उनको मैं बता दूँ। तो फ्रेंड्स यहाँ पर सूजी रोस्ट करने के बाद मैं चली गई थी, कपड़े चेंज करके आई और आप लोग मुझे कमेंट करिएगा ये कुर्ती मेरी कैसी लगी। तो चलो यार यहाँ पर क्या करते हैं, ये तो ठंडी हो गई थी, इसके बाद मुझे बनाना है उपमा और चाय। चाय तो मेरी बन गई, तो बस दूध डाल के उसको उबालना है। तो चलिए यार चलते हैं, बनाते हैं और खाने की तैयारी करते हैं। और तो कमेंट करिएगा मेरी कुर्ती कैसी लगी। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब करना। और फ्रेंड्स मेरी वीडियोस जो हैं वो लोग आप लोग शेयर कर सकते हैं अपने फ्रेंड ग्रुप में, फैमिली ग्रुप में। तो चलिए फ्रेंड्स बनाते हैं खाना। और यहाँ पर हमने नॉर्मल मसाले लिए हुए हैं और उसमें डाल दिया है पानी, क्योंकि जब मैं आलू टमाटर की सब्ज़ी बनाती हूँ तो अधिकतर मैं सब मसाले इस टाइप से भिगो के रख देती हूँ। तो यहाँ पर हमने लिया हुआ है भगोना, भगोना लिया हुआ है क्योंकि भगोने में सब्ज़ी बनाना मुझे अच्छा लगता है, क्योंकि मुझे लगता है फैलती कम है। और यहाँ पर हमने लहसुन अदरक को अच्छा क्रश्ड कर दिया और उसी मिर्च और प्याज में डाल देंगे और चला लेंगे। जैसे हमारा जो प्याज है गोल्डन ब्राउन होता है वैसे ही डाल देंगे इसमें आलू। तो हमारा प्याज जो है लगभग लगभग पक चुका है और यहाँ पर हमने डाल दिया आलू। तो सच में यार आलू टमाटर की सब्ज़ी मेरी फेवरेट है, मुझे बहुत पसंद है ग्रेवी वाली और सूखी वाली भी पसंद है, लेकिन मुझे ग्रेवी वाली ज़्यादा पसंद है। यहाँ पर डाल देंगे नमक। नमक डालने के बाद इसको चला देंगे और ढक करके दो से तीन मिनट के लिए छोड़ देंगे, जिसमें थोड़ा सा सिमर होगी। और तब तक हम क्या करेंगे, तो यहाँ पर क्या किया हमने, थोड़ा सा इसमें डाला हुआ था सांभर मसाला। सांभर मसाला इसी में डालने के बाद सच में यार जो सब्ज़ी बनी हुई थी बहुत टेस्टी सब्ज़ी बनी हुई थी। तो तब तक हमारे तीन चार मिनट के लिए आलू भुन गए और जो मसाले थे वो हमने डाल दिए हैं। तो आ, और एक चीज़ और भी फ्रेंड्स, पता नहीं क्यों मेरे मोबाइल में थोड़ा नेटवर्क या किसी चीज़ की वजह से जो वीडियो है पता नहीं क्यों रोटेट जैसा हो रहा है और फुल स्क्रीन में नहीं आ रहा है, क्या प्रॉब्लम है मुझे पता नहीं। तो काफ़ी देर से परे, परेशान होने के बाद ये सही नहीं हुआ, तो मुझे ऐसे ही अपलोड करना पड़ा, तो प्लीज़ माइंड मत करना। और तो यहाँ पर हमने वो पैन चढ़ा दिया, उसमें डाल दिया हुआ है घी। घी डालने के बाद एक चम्मच राई डाल दिया है, प्याज और मिर्च डाल दिया, करी पत्ते डाल दिया है उपमा बनाने के लिए। और जैसे ही इसका सुनहरा कलर होता है वैसे ही डाल देंगे इसमें कैप्सिकम डाल देंगे और कैप्सिकम डालने के बाद इसको चला देंगे।
और ये देख लीजिए तो टमाटर भी डाल देंगे और नमक डाल देंगे, जिसमें कि अच्छे से थोड़ा सा सब्ज़ी जो है सॉफ्ट हो जाए, बिल्कुल नहीं गलाना है, हल्की सी सॉफ्ट करना है। तो यहाँ पर ये देख लीजिए मिला लिया, थोड़ा सा थोड़ा सा क्या स्वादानुसार नमक डाल देंगे। तो फ्रेंड्स इस समय जो मेरे व्यूज़ हैं बहुत ही डाउन हो रहे हैं, I don't know क्यों, क्योंकि हर एक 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 से दो महीने बाद यार मेरे साथ ऐसा होता है यार। जिनके पास चैनल है तो मुझे कमेंट ज़रूर करना कि क्या इस समय ऐसी प्रॉब्लम आ रही है क्या। तो मेरे साथ ये प्रॉब्लम हो रही है कि मेरे को जो मेरी जो व्यूज़ हैं एकदम से डाउन हो गए, मतलब बिल्कुल से ज़ीरो, मतलब हाई लेवल पे जा कर के ज़ीरो हो गया है। तो मुझे नहीं मालूम। तो यहाँ पर मसाले हमारे पक गए थे, फिर डाल देंगे टमाटर। अगर आपको बहुत अच्छी सी खट्टी सी सब्ज़ी चाहिए तो टमाटर को मसाला पकने के बाद डालें। अगर आलू टमाटर की सब्ज़ी बना रहे हैं बहुत अच्छा इसका बाद में अगर टमाटर डालते हैं तो इसका जो टेस्ट है, एक जो खट्टा सा, एक हल्का सा खट्टा सा टेस्ट बना रहता है सब्ज़ी में, वो बहुत अच्छा आता है। और इसके बाद मसाले पकने के बाद इसमें डाल देंगे पानी। पानी आप उतना ही डालिए जितना कि आपको ग्रेवी रखना है। अगर नहीं रखना है तो इसको तीन चार मिनट पका लो, हरी धनिया से गार्निश करो, फिनिश कर दो। तो यहाँ पर हम हम क्योंकि मुझे राइस के साथ खाना है और तो आलू टमाटर मुझे सब्ज़ी रसे वाली बनाना है, तो मैंने यहाँ पर थोड़ा सा डाला हुआ है पानी। पानी आप उतना ही डालें जितना कि आपको ग्रेवी चाहिए। तो यहाँ पर जब तक हमारी जो सब्जियाँ थी वो सॉफ्ट हो गई थी, तो मैंने सोचा थी आधा आधा से ज़्यादा हमने हटा दिया था सूजी, और उसके बाद जितनी मुझे चाहिए उपमा बनाने के लिए वो हमने डाल दिया हुआ था। और इसके बाद आप चाहें तो देखिए मेरे यहाँ थोड़ी सी सूजी को अच्छा से रोस्ट करके ही यूज़ करते हैं। और इसके बाद इसमें डाल देंगे पानी। पानी डालने के बाद इसको पकने देंगे। आप चाहें तो इसको ढक करके पका दीजिए, मैं तो ढक के ही पकाने वाली हूँ। गैस को एकदम लो छोड़ दीजिए और ढक दीजिए, जिसमें एक अच्छे से पक जाए, सूजी जो है अच्छे से फूल जाए, जिसमें इसके स्वाद जो है और इन्हेंस हो, बहुत अच्छा स्वाद आता है। सब्जियाँ आप इसमें कुछ भी डाल सकते हैं आप अपनी चॉइस की। तो यहाँ पर ये देख लीजिए उपमा हमारा रेडी हो गया है बिल्कुल। अब इसमें डाल देंगे भर के चम्मच, फिर से एक बड़ा चम्मच घी, एक से डेढ़ चम्मच हमने डाल दिया हुआ था। यार उपमा जब घी के साथ बनता है तो बहुत अच्छा लगता है, मेरा मेरा तो फेवरेट है घी के साथ, बहुत अच्छा लगता है मुझे। तो उपमा तो हमारा रेडी है। इसके बाद मैं दूंगी जाकर पतिदेव को नाश्ता और इसके बाद फिर अपना ले जाएंगे। तो ये देख लीजिए तो हम बहुत अच्छी खुशबू आ रही, बहुत अच्छी खुशबू आ रही। तो हमने धनिया काट दी थी, धनिया हमने डाल दी। धनिया डालने के बाद तो और ही ज़्यादा इसका स्वाद जो चार गुना बढ़ जाता है। तो चलिए यहाँ पर पतिदेव के लिए हमने निकाल दिया था। और उसके साथ साथ मैं बता दूं कि सब्ज़ी भी मेरी बनकर रेडी हो गई, क्योंकि आलू टमाटर की सब्ज़ी बनने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। तो यहाँ पर ये देख लीजिए, तो इसको ढक करके छोड़ते हैं और अपना करते हैं आगे का काम। तो और ये देख लीजिए, तो यहाँ पर उपमा हमारा बहुत ही टेस्टी बना हुआ था, बहुत टेस्टी बना हुआ था। और ये देख लीजिए, तो आप भी बनाइए, ट्राई करिएगा। और उपमा ऐसे ही बनाते हैं, आप वेजिटेबल्स इसमें डाल सकते हैं और मशरूम डाल सकते हैं, मटर डाल सकते हैं और इसमें आप मूंगफली के दाने भी डाल सकते हैं। तो यार यहाँ पर सब कुछ होने के बाद परसों मैं मार्केट गई थी तो मैंगो लेके आई थी, इनको बनाना है शेक। तो दो दिन से बच्चे परेशान कर रहे थे, बना दो बना दो बना दो।
तो यार मैं चलो, मैंने कहा चलो यार आज की दोपहर यही करते हैं। तो मैंगो धुल के लिए आई, मिक्सी लगा दी और इसके बाद में चलिए इनको छीलते हैं। छीलने के बाद में तो ये देख ली। और इस समय जो वीडियो बता दूँ आपको कौन बना रहा है, रुद्रांश बना रहे हैं भाई साहब। तो इस समय बेटा मेरा बना रहा है, सुबह कुहू बना रही थी, अब इस समय रुद्रांश जो वीडियो बना रहा है। तो फ्रेंड्स बताइएगा रुद्र, तो पता है वो मेरे को अच्छी अच्छी सी पोज बता रहा था, मैं वही कर रही थी क्योंकि वो कब से मेरे को बता रहा मम्मी ऐसे, मम्मी ऐसे, मम्मी ऐसे। तो यार बच्चे मेरे अब कभी कभी लगता है यार हाँ बच्चे मेरे बड़े हो गए। तो यहाँ पर ये देख लीजिए, तो पास में मेरे, और जब तक मैंने पूरा काम कंप्लीट नहीं किया है इस समय का पूरा वीडियो सिर्फ और सिर्फ रुद्रांश ने शूट किया हुआ है। और सच बताऊँ तो कभी लगता नहीं, वो इतना बदमाशी करता है तो लगता है कुछ काम नहीं कर पाएगा, लेकिन कभी बहुत अच्छे से काम निपटा देता है मेरे। यहाँ पर गुठली थी, खा खा रहा था और यहाँ पर हमने आइस पहले से जमा करके रखी हुई थी, उसको तोड़ेंगे। तो करना क्या है, इसको जार में पहले से डाल देंगे और थोड़ा सा चला देंगे, क्योंकि मैंगो अच्छा सा पका हुआ था तो इसको थोड़ा सा चला देंगे और इसके बाद में फिर मुझे जो डालना है वो डालेंगे। तो यहाँ पर हमारे पास लग ये 800 ग्राम मैंगो थे, तो यहाँ पर हमने 100 ग्राम के लगभग चीनी डाला हुआ, तो कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने पूरी नहीं डाला, इतनी बचा लिया हुआ था, क्योंकि फिर इन जो कुहू के पापा वो नहीं पी पाएंगे क्योंकि उनको शुगर है, तो इसकी वजह से कम मीठा बनता है। तो यहाँ पर हमने थोड़ी देर चलाने के बाद इसमें दूध डाल दिया, चीनी डाल दिया और इसको फिर से चला देंगे। फिर से चलाने के बाद कि रुद्रांश को मैं बताती भी जा रही थी कि कैसे करना है, तो इस समय प्लीज़ माइंड मत करना। और जो वीडियो है मेरा बेटा शूट कर रहा है, तो यहाँ पर ये देख लीजिए। तो थोड़ा थोड़ा इसके बाद हमने क्या किया, चिल पानी मेरे पास रखा हुआ था उसको डाला और यहाँ पर लगभग वो 400 ग्राम का जो दूध आता है गिलास, उसमें वो हमने डाल दिया था। इसके बाद हमने डाला हुआ है थोड़ा सा पानी और धीरे धीरे करके उसको ग्राइंड करेंगे। आइस हमने बगल में तोड़ के रख लिया है, थोड़ी सी इसमें जार में डालेंगे और थोड़ी सी ऊपर से डालेंगे। तो यहाँ पर हमने काजू और बादाम डाला हुआ है, उसको ये ऑप्शनल, आप चाहें तो डालें, नहीं चाहें तो ना डालें। तो यहाँ पर मैंने डाला हुआ था, ये देख लीजिए। तो आप जितना हेल्दी बनाना चाहें बना सकते हैं। तो यहाँ पर ये देख लीजिए, तो मेरा जो मैंगो शेक है बनकर तैयार है। तो बीच बीच में मैंने मैंगो जूस भी बोला होगा, तो प्लीज़ माइंड मत करना, मैंगो शेक मेरा तैयार है। तो यहाँ पर हमने आइस को अच्छे से क्रश्ड कर लिया था और थोड़ी सी हमने डाल दिया हुआ था जार में, और इसी के साथ मैंने ब्लेंड कर लिया हुआ था। इसके बाद थोड़ी थोड़ी सी डाल देंगे ग्लासों में, तो हमारा जो मैंगो शेक है बनकर रेडी हो गया है। और ये बच्चों की दो दिन से डिमांड थी, रखे हुए थे, तो काम में बिज़ी थे तो नहीं बना पाई, तो मैंने कहा चलो यार आज तो बना ही देते bacchon ke liye, नहीं बच्चे कहेंगे मम्मी कितना आलस करती है। तो इसके बाद और इसको जो मैं ऊपर से गार्निशिंग करने वाली हूँ तो काजू बादाम पिस्ता से नहीं करने वाली हूँ, आज मैं डालूँगी सनफ्लावर सीड्स और पम्पकिन सीड्स डालूँगी, फ्लैक्स सीड्स डालूँगी, इससे गार्निशिंग करने वाले हैं। तो आज मैंने कहा चलो यार थोड़ा सा कुछ हट के कर लेते हैं, करना भी चाहिए। तो यहाँ पर सच बताऊँ मैंगो बहुत, मैंगो जूस बहुत अच्छा बना था। और इसके बाद इस समय बज गए थे साढ़े चार बज रहा था। तो जूस वूस पीने के बाद फिर हम चले गए छत पे। छत पे जाने के बाद आपको आगे का दिखाएंगे कि हमने कितना काम किया हुआ है। और ये जो मेरा पेंडिंग काम था वो पड़ा हुआ था, तो मैंने कहा चलो यार इसको पहले निपटा लेते हैं। तो यहाँ पर और आप अभी देखिएगा, तो मैं अभी जब ट्रे लेके चलूँगी तो रुद्रांश मेरा वीडियो शूट कर रहा है, फिर आप देखिएगा मुझे हंसी भी बहुत आ रही थी, लेकिन आज उसने बहुत ही ज़िम्मेदारी से काम किया है सच में। तो यार मैंगो शेक की खुशबू बड़ी अच्छी आ रही है और मेरा तो फेवरेट है मैंगो शेक। इनफैक्ट मेरे मेरे घर में सभी को पसंद है, मेरा ही नहीं सभी को, हम तीन चारों को पसंद है। तो ये देखिए अभी आप देखिएगा, ये देख लीजिए, मुझे हंसी आ रही थी, मम्मी आओ मम्मी आओ, धीरे धीरे आना मम्मी, धीरे धीरे आना, पीछे पीछे खिसक रहा था। यार जब छोटे बच्चे ऐसा काम करते हैं तो मुझे बहुत अच्छा लगता है। तो यहीं पर फिर क्या हुआ था, मिक्सी लगाया हुआ था, तो मैंने सोचा चलो यार यहाँ पर हम आ, जो कच्ची कैरी थी वो मेरे पास रखी थी, पुदीना भी रखा हुआ था। मैंने कहा चलो यार मिक्सी जब लगी ही है तो इसी हाँ इसी टाइम चटनी पीस लेते हैं। तो फिर मैंगो शेक पी के आए, फिर मैंने चटनी भी पीस करके रख दी। और यहाँ पर क्योंकि चटनी मेरे यहाँ कोई ना कोई रखी रहती, चाहे टमाटर की हो या इस समय गर्मियाँ हैं तो पुदीना और अमिया की तो होती ही होती है। इसके बाद इसको रखेंगे पीस कर साइड में, साइड में मीन्स फ्रिज में। और यहाँ पर मेरा जो छोटा इंजीनियर है वो देखो अपनी खुद की बाइक को तोड़ फोड़ के फेंक के उसकी इतनी धज्जियाँ उड़ाई, इतनी धज्जियाँ उड़ाई हैं कि कुछ कहने को नहीं। और ऐसा लग रहा है कि बेटा मेरा बिल्कुल पक्का इंजीनियर है। और मैं बता दूँ सर पे क्या लगाया हुआ है, ये ड्रेनर है, सब्जियाँ धुल के ड्रेन करने वाला ड्रेनर है और ये उसको सर पर लगा रखा है एज अ कैप। तो उसकी बाइक का कलर और ड्रेनर का कलर सेम है। तो ये मेरा छोटा इंजीनियर। इसके बाद मुझे क्या करना है, आज मैं करने वाली हूँ कटिंग। तो ये कैंची कुछ चल नहीं रही थी कायदे से, तो मैंने कहा यार हटाओ इसको, तो आज मैं पूरे पौधों की कटिंग करूँगी आज। लेकिन नीचे ही वाले पौधों की कर पाई थी, पूरों की नहीं कर पाई थी। इसके बाद ये देख लीजिए तो हो गया था, लेकिन मुझे समझ में नहीं, सही से हो नहीं रहा था। फिर मैंने चाकू उठाई, चाकू से मैंने कट किए। तो क्योंकि इस चाकू ये जो कैंची है वो चल रही थी, है बड़ी है, इस जो पौधे ही कट करने वाली, लेकिन वो चल ही नहीं रही थी। कितनी कोशिश करी बिल्कुल नहीं चल रही थी। तो ये देख लीजिए अभी इतना हरा भरा आप देख रहे होंगे, अभी थोड़ी देर बाद ये होने वाला है पूरा का पूरा एकदम से फिनिश्ड।
और इसके बाद ये देख लीजिए, तो हुआ क्या था, जब उस दिन ओले पड़े हैं तो पौधों की जो पत्तियां हैं सब पूरी फट गई थी, बिखर गई थी। तो ये देख लीजिए मैंने सारे के सारे एकदम से टूंडरा प्रदेश कर दिया, मतलब पूरे कट कर दिए, पानी भी डालती जा रही थी। तो यहाँ पर मेहंदी कितनी झाड़ थी वो ख़त्म हो गई, यहाँ पर जो गुड़हल का था वो भी ख़त्म हो गया, क्योंकि शाम हो रही थी अभी आपको थोड़ा सा क्लियर कम दिख रहा होगा। और यहाँ पर जो जो बेल का था उसको भी हमने कट कर दिया है। और ये जो समी का है उसकी भी मैंने कलम करी हुई है और भी कोने का रह गया उसको मैं बाद में दिखाऊंगी। तो चलिए थोड़ा सा काम बाकी इसको पहले निपटा लेते हैं। तो यहाँ पर ये देख लीजिए, तो इसको भी मैंने कट कर दिया है। अब कल अगली ब्लॉग में हो सकेगा तो ज़रूर दिखाऊंगी कि मैंने इस टाइप से, क्योंकि आज मैंने जो काम थे जितने पेंडिंग काम थे कर लिए। और ये इतना सारा इसका जो पौधों की जो कटिंग निकली हुई है ये रखी हुई है, तो इसको भी डालूंगी बाद में, बाहर डलवाना है मुझे। देखो कैसे डालते हैं। तो यार वीडियो पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब शेयर करना, और क्योंकि वीडियो ब्लॉग बहुत पसंद।